गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी आज हम डॉक्टर राहत इंदौरी इनकी गज़लें और उस गज़ले के अंतर्गत उनकी दो गज़लें हैं, पहला दोस्ती और दूसरा मौजूद। यो गज़लें देखने वाले हैं। तो डॉक्टर राहत इंदौरी का कवि परिचय यह है कि राहत इंदौरी जी का जन्म 1 जनवरी 1950 को इंदौर में हुआ। अब वो हमारे बीच में नहीं रहे हैं। उर्दू में एमए और पीएचडी करने के बाद इंदौर विश्वविद्यालय में 16 वर्षों तक उर्दू साहित्य का अध्यापन उन्होंने किया है। त्रैमासिक पत्रिका शाखे के 10 वर्ष तक वो संपादक रहे। वो उन चंद शायरों में हैं जिनकी गज़लों में मुशायरों को साहित्यिक स्तर और सम्मान प्रदान किया है। यानी कि साहित्यिक स्तर की उनको की गज़लें हैं, नहीं तो लिखते तो बहुत सारे जन लिखते हैं। आप उन चंद शायरों में हैं जिनकी गज़लें और शायरें साहित्यिक स्तर पर प्रतिबिंबित हुए हैं। आपकी गज़लों में आधुनिक प्रतीक और बिंब विद्यमान है, जो जीवन की वास्तविकता दर्शाते हैं। इनकी जो गज़लें हैं वो क्या है? सामाजिक जीवन पर अनुसूचित है। उनकी कृतियाँ हैं चाँद पागल है, रूत, मौजूद, धूप बहुत है और दो कदम और सही, यह इनकी गज़ल संग्रह है। और ये जो गज़ल है दोस्ती, यह गज़ल उनकी दो कदम और सही इस गज़ल संग्रह में से ली गई है। तो यह जो गज़ल प्रकार है, यह काव्य की साहित्य की दो विधा है। साहित्य की दो विधा है, गद्य विधा, एक पद्य विधा। जो पद्य विधा है, इसमें काव्य विधा है, उस काव्य विधा के अंतर्गत यह गज़ल प्रकार आ जाता है। गज़ल के प्रारंभिक शेर को मतला और अंतिम शेर को मक्ता कहते हैं। शेर में आए तुकांत शब्द को काफिया और दोहराए जाने वाले शब्दों को रदीफ कहते हैं। गज़ल में अधिकांश रूप में प्रेम भावनाओं का चित्रण होता है और गज़ल असली कसौटी उनकी प्रभुवादात्मकता होती है और गज़ल का प्रत्येक शेर यह स्वयं पूर्ण होता है, अपने आप प्रति वो स्वयं पूर्ण होता है कि ना कि दूसरे पे ऊपर डिपेंड रहता है। गुलजार, गिजर, दुष्यंत कुमार, कुंवर बेचैन, राजेश रेड्डी, रविंद्रनाथ त्यागी आदि प्रमुख गजलकार है और इनमें से एक डॉक्टर राहत इंदौरी, यह भी एक साहित्यिक स्तर के गजलकार रहे हैं। तो इन्होंने प्रस्तुत गज़ल में दोस्ती इस कविता का, दोस्ती इस दोस्ती का अर्थ बताया है, दोस्ती का महत्व दर्शाया है। और दूसरी जो गज़ल है उनकी मौजूद, उसमें उसने, उन्होंने वर्तमान स्थिति का, जो मौजूद है अभी अस्तित्व में है, हमारे सामने है, वर्तमान है, ना भूत ना भविष्य, जो अभी चल रहा है उसके ऊपर उन्होंने यह मौजूद गज़ल का चित्रण किया है। जो लोग दिखते हैं वैसे होते नहीं, उन्होंने क्या कहा है कि जो लोग दिखते हैं वैसे होते नहीं और जैसे होते हैं वैसे होते नहीं हो, यानी कि हमारा नजरिया, हम जो बताते हैं वैसे होते नहीं है, यानी कि ऊपर ऊपर अच्छे से बात करेंगे, ये करेंगे, लेकिन उनके मन के अंदर क्या चलता है, अपने मन के अंदर ही ये रहता है। और ऐसे बहुत से लोग रहते हैं, यानी कि दो मुखटा, दो मुख होते यानी कि जैसे राजनीति में हो, बोलते भाषण बड़े बड़े देते हैं, लेकिन इसलिए कबीरदास ने कहा है कि करनी बिना कथनी झूठ। वो बोलते हैं, वो करते नहीं हैं, और जो करते हैं, मन से उनको जो करना है तो वो बोल के नहीं बताते। तो ऐसे ही उन्होंने आदमी के दो मुखौटे के मुखौटे रहते हैं, ऐसे उनके ऊपर उन्होंने चित्रण किया है। और ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, उसके अलग अलग रंग है। जीवन में सकारात्मकता होनी चाहिए, संवेदनशीलता होनी चाहिए। उन्होंने यह दोस्ती इस गज़ल के माध्यम से आपको बताया है। तो आज चलो अब ये दोस्ती देखेंगे। दोस्त है तो मेरा कहा भी मान, मुझे शिकवा भी कर, मेरा बुरा भी मान। उन्होंने यह कहा है गजलकार ने कि दोस्ती का अर्थ यह समझा है कि दोस्त का कहना भी मान, अगर दोस्त से शिकायत है तो कर तू कि नहीं कि ये तेरा गलत है, ऐसा तो बोल सकता है, क्योंकि मैं तेरा दोस्त हूँ और मैं तेरी अच्छा ही चाहता हूँ, न कि बुराई चाहता हूँ। अगर मेरी कुछ बात है जो तुझे पसंद नहीं आई तो तू बोल सकता कि नहीं यार, मुझे तेरी ये बात पसंद नहीं आई, तू मान या ना मान, लेकिन दोस्तों का कहा भी मान। दोस्त है तो मेरा कहा भी मान, मुझे शिकवा भी कर और मेरा बुरा भी मान। दिल को सबसे बड़ा हरीफ समझ, दिल को सबसे बड़ा हरीफ समझ और इस संग को खुदा भी मान। हरीफ, हरीफ का मतलब है शत्रु, यानी कि ये दिल है, यही अपना शत्रु कौन है? मन है। मन के आगे हार, मन के आगे जीत। मैं बैठे बैठे मैं मेरा कुछ सोचता है कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए, घर बैठे बैठे दुनिया भर की सैर।